हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है madhav ki rasoi में। तो आज शाम के लिए madhav ki rasoi में क्या पक रहा है वो मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं बना रही हूँ बड़ी और आलू की सब्ज़ी। तो ये हमने मसाला कूट के रखा हुआ है, मैं कूट के मसाला बना रही हूँ आज। दोरी सोटे में कूट के मैंने बनाई है आज सोयाबीन की बड़ी और आलू की सब्ज़ी। तो हम बना रहे हैं। अब ये मैंने ना एक टमाटर काटा और इसमें मैंने टमाटर आधा काटूंगी, ये प्याज में हो गया ना, तो इसको मैं अपनी सब्ज़ी में डाल लूँगी और ये टमाटर मैं इसमें डाल दूँगी। मैं अपनी सब्ज़ी अलग बनाती हूँ और बच्चों के लिए ये बनती है हमारी मसाले, जो इसमें प्याज लहसुन अदरक सब कूट काट के बनाती हूँ, क्योंकि मैं प्याज नहीं खाती हूँ, तो इसके लिए <coughs> सॉरी मैं बना रही हूँ सब्ज़ी शाम के लिए। और क्या बनाऊँगी वो मैं आगे बताती हूँ आपको, मैंने क्या बनाया है। और बना के रख लेती हूँ मैं। और टाइम हो रहा था 5 बजे मैं ये सब्ज़ी बना रही हूँ, क्योंकि मैं शाम की सब्ज़ी जल्दी बना लेती हूँ जब बच्चे आते हैं या आते हैं। वैसे तो छुट्टी थी लेकिन घूमने घामने गए हैं बच्चे, तो आएंगे तो खाना तो पका हुआ मिलेगा उनको, इसके लिए। और ज़रा सी भी गंदी हो जाती है ना किचन, मुझे बहुत गुस्सा आता है। पहले तो मेरी किचन में सारा सेट नहीं बैठ रहा है, मुझे खुद ही नहीं समझ आ रहा मैं किचन का क्या करूं। ओपन किचन है और मेन गेट के बिल्कुल एंट्री करते ही मेरी किचन है ना, तो मुझे ना अच्छी नहीं लग रही है। वैसे तो देखो भगवान ने चाही तो कब बिकेगा ये, तो फिर अपनी किचन अपने हिसाब से बनाएंगे। और अब तेल हमारा हो गया गरम, इसमें मैंने डाला ये लहसुन प्याज अदरक, इसमें हरी मिर्च सारी कूट काट के मैंने इसका बना लिया था पेस्ट। अब मैं इसको अच्छे से भून लूँगी। और मैं अब ये मैंने बड़ियों को अच्छे से पानी में से निचोड़ के मैं डालूँगी इसके अंदर, प्लेट के अंदर निकाल लूँगी। तो एक कहावत है ना, मैं आपको बताती हूँ, एक कहावत है, हारिए ना हिम्मत बिसारिए ना राम। कभी भी ज़िंदगी में हार नहीं माननी चाहिए।
हार को हराना सीखना चाहिए। तो मैं लगी हुई हूँ, देखो मैं कभी हारती नहीं हूँ, मैं बस आगे बढ़ रही हूँ। तो मैं हिम्मत रखती हूँ करने की सब चीज़ों को। मैं हर चीज़ को ना ये सोचती हूँ कि जो हम करेंगे नहीं तो होगा क्या, हम हाथ पे हाथ रख के बैठे रहेंगे ना तो कभी कुछ नहीं होता। मैंने कई लोगों को देखा है, हमारा ये नहीं हो रहा, हमारा वो नहीं हो रहा। यार करो कुछ, जब करोगे तो भी तो आप किसी से बोलोगे नहीं तो आपको कोई घर बैठ के तो नहीं देगा ना। करते रहिए कुछ ना कुछ हिम्मत, क्योंकि खाली बैठने से ना अपने दिमाग को पिक्चरों में ले जाना, फ़ोन देखना, इधर उधर टाइम को वेस्ट करना, हमारा ये मन बड़ा चंचल होता है, ये चलता रहता है, चलामान है ना, तो इसको अच्छी जगह लगाओ। तो कई लोग बोलते हैं, मैं देखती हूँ रील में कि मैं बहुत परेशान हूँ। अरे यार परेशान तो सभी हैं, आज के ज़माने में कौन सुखी है। कम से कम अपने दिमाग को अच्छी जगह लगाओ। जो अगर अच्छी जगह नहीं लगाते तो गंदी जगह क्यों लगाते हो, हैं? कम से कम ऐसी रील बनाते, देखो कितनी गंदी गंदी रीलें बनाते हो। कम से कम इतना तो सोचो कि फैमिली है हमारी, फैमिली देखती है सारी चीज़ों को। बच्चे छोटे से लेके बड़े तक के फ़ोन होता है हाथ में। तो मेहनत करो, मेहनत का फल भगवान एक ना एक दिन देता है, और नहीं भी देगा तो कम से कम आप लगे तो हो उस चीज़ के अंदर कि हम कुछ कर रहे हैं। आपको ये संतुष्टि तो है कि हम कुछ कर रहे हैं, जीवन में कुछ करके दे रहे हैं, चाहे हम अपने बच्चों के लिए ही कर रहे हैं, हम कर रहे हैं, किसी और को नहीं कर पा रहे तो कोई बात नहीं, बच्चों का तो पेट भर रहे हैं, कम से कम किसी के आगे तो नहीं जा रहे ना हाथ फैलाने। तो ठीक है, अपने बच्चों की खातिर लगे रहिए, एक ना एक दिन आता है। कहते हैं ना, अंधेर है, दिन देरी हो जाती है लेकिन अंधेरी नहीं होती है, वो कभी ना कभी उजाला आता है। रात के बाद उजाला ज़रूर होता है, रात होती है तो उजाला भी आता है। तो आप अपनी ज़िंदगी में भी दुख सुख दोनों लगे हुए हैं और इनको दूर करते हुए बस हिम्मत रखिए। तो कई लोग बहुत जल्दी हार मान जाते हैं, पर देखो मैं हार नहीं मानती हूँ, मैं लगी हुई हूँ। और यहाँ पर मैंने रख दिया है कुकर। कुकर में मैं क्या बना रही हूँ, मैंने इसमें डाला 1 चम्मच देसी घी और अब मैं इसमें डालूँगी हींग और जीरा। हींग जीरा डालने के बाद में मैं डालूँगी इसमें टमाटर और सोयाबीन की बड़ी, धनिया, और इनको मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। मैं इसको मैश करके नहीं डालूँगी। और अब मैं इसमें डाल दूँगी ये आलू। उधर मेरी सब्ज़ी बन रही है, इधर ये मेरा, इसको क्या बना रही हूँ आप गैस करके बताइए, नहीं पता तो मैं बता देती हूँ।
थोड़ा सा मैं बना रही हूँ चावल रात के लिए, तो मैंने इसमें सब मसाले डाले हैं, बस प्याज लहसुन नहीं डाला क्योंकि मेरा मन था खाने का, तो मैंने अपनी वजह से ये बनाए चावल। थोड़ी रोटी बना लूँगी, थोड़े से चावल हो जाएंगे, तो बस हमारा रात का खाना बनके हो जाएगा तैयार। और इसको मैं बिल्कुल मैश नहीं करूँगी। शिमला मिर्च है इसमें, आलू और सोयाबीन की बड़ी, इन सबको मैंने डाल दिया और अच्छे से इसको भून लूँगी, फ्राई अच्छे से कर लूँगी। जब ये भुन जाएगा ना, और इधर हमारी सब्जी भी बन चुकी है, थोड़ा सा कसर है इसमें। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नए हैं तो सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट्स करके बताएं कि मैं कुछ कमी तो नहीं कर रही हूँ। अगर आप मेरी वीडियो में कुछ कमी बताएंगे तो मैं उसको सुधारूंगी, पर भाई मेरी किचन के बारे में मत बोलना, क्योंकि मेरी किचन ना ओपन है तो मुझे खुद ही नहीं समझ आता मैं किचन को कैसे सेट करूँ, नहीं आ रहा समझ। जब तक मेरी किचन का, मकान का कुछ नहीं होगा, जब तक मेरी किचन का कुछ नहीं हो सकता। मैं खुद ही परेशान हो रही हूँ इसके किचन से। तो वैसे मेरी वीडियो में आपको कुछ भी कमी लगती है तो आप ज़रूर मुझे बताएं। और इधर हमारी सब्ज़ी हो गई तैयार। बस सब्ज़ी हम पलट लेंगे एक डोंगे में, और हमारा डोंगा यहाँ रखा है, ये डोंगे में गई सब्ज़ी और बिल्कुल रेडी हो गई तैयार। एक गाना चल रहा, रेडी और तैयार चिपका ले सैया। और इधर हमारे ये चावल भी बन के हो गए तैयार। बस 5 मिनट में चावल भी बन गए। एक एक चावल ऐसे बिखर गया है और कितनी अच्छी खुशबू आ रही है। और मैंने इसमें ज़्यादा मसाले वसाले कुछ नहीं डाला और फिर भी इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, क्योंकि चावल गोल्डन चावल है, जो मीठे चावल बनाते हैं ना, वो वाला चावल है ये। इसको मैंने बना लिया। बस अब हमारा खाना हो गया तैयार और अब रात भी हो गई है। इनको भी मैं पलट लूँगी, बर्तन साफ़ करके रख दूँगी। मेरा यही काम होता है बस। और देखो ये सब्ज़ी कितनी अच्छी है, इसका रंगत देखो बिल्कुल सादा मसाले डाले हैं मैंने इसमें। और ये हमारे चावल हो गए बिल्कुल तैयार बनके, और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। और आरती बोल रही है कि मुझे खाने को दो, लेकिन आरती की हो गई आज तबीयत ख़राब। पता नहीं है लड़की कैसे मेरी पिचल गई, बिल्कुल पिघल गई, और इसको उल्टियाँ लग रही हैं बहुत ज़्यादा। तो मैं अब इसको लेके जाऊंगी डॉक्टर पे। और ये है हमारी रोटी सब्ज़ी, ये हमारी रोटी सब्ज़ी बनके हो गई है तैयार। और ये देखो सब्ज़ी तरी वाली। वैसे रात को ना ज़्यादातर तरी वाली सब्ज़ी खानी चाहिए, कभी बाई चांस होता है कि सूखी सब्ज़ी बनाते हैं। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ तरी वाली सब्ज़ी की।